Hello everyone, welcome to Drans ITC. ये Photoshop सीरीज का सेवेंथ वीडियो है। जिन लोगों ने पिछला वीडियो अभी तक नहीं देखा है उन लोगों के लिए आई बटन में साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, आप वहां से देख सकते हैं। आगे आने वाले और भी एडवांस वीडियो के लिए चैनल को Subscribe, वीडियो को Like करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आप जो है रेगुलर अपडेट होते रहें। तो स्टार्ट करते हैं। तो इस वीडियो का टॉपिक है टाइप एंड सेलेक्ट। हम लोग जो है टाइप से शुरू करते हैं। टाइप टेक्स्ट में जितना भी वर्क होता है, टाइपिंग से रिलेटेड जितना भी वर्क होता है, उसमें एडिटिंग जो भी हम लोग करते हैं वो हम लोग जो है टाइप टैब में यूजफुल जितना भी इसका Menu है, ऑप्शंस है, उसके थ्रू करते हैं। स्टार्ट करते हैं, पहले कुछ हम लोग टाइप कर लेते हैं। ये हमने टाइप कर लिया, यहाँ से ये कलर है तो हम जो है इसको कलर अप करना चाहते हैं तो सिंपली हम जो है इसको सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे इसका कलर आ जाएगा। सेलेक्ट किए, कलर जो भी हम चाहें वो हम यहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। तो ये कलर हम लोग चेंज कर लिए। अब यहाँ पे कुछ कुछ ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। ये दिया हुआ है आपको जितना भी जस्टिफिकेशन है या फिर कैरेक्टर पैराग्राफ में आप जो भी चीज यूज करते हैं उसके लिए। यहाँ पे भी आपका जो सेंटराइज जस्टिफिकेशन, लेफ्ट आइडेंट और राइट आइडेंट दिया हुआ है। उसके बाद फिर यहाँ पे आपको दिया हुआ ओके अगर आपने डन कर लिया तो, और उसके बाद फिर यहाँ पे दिया हुआ थ्री डी इफेक्ट अगर आपको इसमें डालना है तो थ्री डी इफेक्ट के लिए। सेम चीज आपको जो है टाइप के अंदर भी मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे आप सिलेक्शन हटा देते हैं, इस पे आ गए। अब ये सिलेक्शन हटाने के बाद जो है यहाँ पे ये लेयर बन गया है। टाइप में आएंगे, टाइप में आने के बाद देखिए ये सारा का सारा ऑप्शन हाईलाइट हो गया। अगर हम यहाँ से चेंज कर देते हैं तो ये हाईलाइट नहीं होगा, ठीक है। वापस हम आते हैं, सिलेक्ट करते हैं, अभी हाईलाइट हो गया। अब यहाँ पे जो भी ऑप्शन है वो सब देख लेते हैं। यहाँ पे कैरेक्टर पैनल है। कैरेक्टर पैनल में हम लोग जो है इसका जितना भी साइज वाइज है वो सब हम लोग अरेंज कर सकते हैं। जैसे अभी हम लोग जो है यहाँ पे एक्स्ट्रा साइज लिए हुए हम लोग जीरो कर देते हैं, तो ये देखिए इसका जो ओरिजिनल साइज है टाइपिंग का ये हो गया। नेक्स्ट बात करते हैं टाइप में पैराग्राफ पैनल। पैराग्राफ पैनल में भी सेम ऑप्शन रहता है। उसके बाद फिर ग्लिफ। ग्लिफ क्या होता है? ग्लिफ जैसे कि हम लोग जो है वर्ड में या फिर एक्सेल में सिंबल यूज करते थे। यहाँ पे ग्लिफ ओपन किए। अब जैसे हमारे पास ये सिंबल नहीं है, ये सिंबल नहीं है, हमें ये देना है तो हम यहाँ से एंटर कर लेंगे, ये आ गया। लेकिन ये अभी आ नहीं रहा है, क्यों? क्योंकि हमें जो है इसके लिए सिलेक्शन के बाद यहाँ पे टेक्स्ट वाले कर्सर को रखना होता है। अब हम कर्सर को रख दिए, डबल क्लिक करेंगे, ये आ जाएगा। यहाँ पे आपको जो है ऑप्शन दिया हुआ है स्मूथ, स्ट्रॉन्ग, क्रिस्प, ये सब ऑप्शन क्या है? इसका जो एज है उसको जो है स्मूथ या फिर क्रिस्प करने के लिए होता है। जूम करके पहले इसका एज दिखाते हैं। अभी देखिए इसका जो एजेस है वो बहुत हार्ड एज है, ठीक है। यहाँ पे जो है दिख रहा है बहुत हार्ड एज दिख रहा है। इस एज को अगर हम लोग को स्मूथ या फिर जो है अपने हिसाब से यूज करना है तो हम जो यहाँ पे कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे हल्का सा एज चेंज हो गया, शार्प हो गया।
ओरिएंटेशन में है वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। हमें जैसा ओरिएंटेशन चाहिए, अगर अभी हम जो है हॉरिजॉन्टल रखे हुए इसे वर्टिकल करना है तो हम वर्टिकल भी कर सकते हैं। ये देखिए ये वर्टिकल हो गया, साइज बड़ा है इसलिए ये जो है दिख नहीं रहा है, ठीक है, लेकिन हम इसे वापस जो है हॉरिजॉन्टल कर देते हैं। उसके बाद extrude to three D, extrude to three D में करते हैं, थ्री डी में ये कन्वर्ट हो जाएगा। ये पूछ रहा है कि आपको थ्री डी वर्क स्पेस में आना है, तो आप चाहें तो थ्री डी वर्क स्पेस में भी जा सकते हैं या फिर नहीं भी जा सकते। थ्री डी वर्क स्पेस में जाएँगे तो हमें थ्री डी का कुछ ऑप्शन जो है ओपन हो जाएगा और उसके थ्रू हम लोग जो है ज्यादा बेटर तरीके से एडिट कर सकते हैं। तो हम यस ले लेते हैं। ये देखिए थ्री डी में ये ओपन हो गया थ्री डी वर्क स्पेस में, और आप देखेंगे कि इसका बैकग्राउंड में जो है एजेस भी आ गया, यानी कि थ्री डी एक्सट्रूड में ये चालू हो गया। अब यहाँ पे आप जो है अलग-अलग एंगल में आप जाएँगे तो आपको अलग-अलग एंगल में जो है ये टर्न करने के लिए बताएगा कि आप यहाँ से भी टर्न कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ से आप टर्न किए तो ये थोड़ा नीचे की तरफ आया। उसके बाद फिर हम जो है इसको यहाँ से भी टर्न कर सकते हैं, ऊपर आ गया, ठीक है। हम जो है इस जगह से भी टर्न कर सकते हैं, ठीक है। फिर हम इस जगह से भी टर्न कर सकते हैं, जैसा हमें चाहिए हम वैसा रख सकते हैं। ये हो गया। अब यहाँ पे जो है कलर पे हम आते हैं, कलर हम जो है हल्का डार्क कर लेते हैं तो ये लुक और भी बेटर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग थ्री डी इफेक्ट का भी यूज कर सकते हैं। अब ये जो है हमारा थ्री डी वर्क स्पेस में खुला हुआ है, तो वापस अब हमें जो है नॉर्मल Photoshop वर्क में जाना है, तो हम क्या करेंगे, विंडो में आएँगे, वर्क स्पेस में आएँगे, एसेंशियल डिफॉल्ट कर लेंगे, तो ये आ गया। तो इसका भी फिलहाल थ्री डी इफेक्ट हम हटा देते हैं। तो नेक्स्ट है हमारे पास create work path. Work path अगर हम क्रिएट कर देते हैं तो इस तरह का सिलेक्शन बन के आ जाएगा। इसका वर्क पैथ हम जो है यहाँ से चेंज कर दिए, ये रहा हमारा वर्क पैथ और ये रहा हमारा टेक्स्ट। इसका यूज जो है आगे बताएँगे। नेक्स्ट हम लोग आएँगे कन्वर्ट टू शेप। शेप में ये कन्वर्ट हो गया है, ठीक है। अब हम लोग शेप में कन्वर्ट तो कर लिए हैं, वापस हम लोग जो है पैथ सिलेक्शन टूल लेंगे। ये आ गया पैथ सिलेक्शन टूल। उसके बाद जो है हम लोग सिंगल सिंगल एक को पकड़ेंगे, ठीक है, और इसको हम लोग जो है मूव कर दिए। उसके बाद इसको पकड़े, इसको मूव कर दिए। तो इसका काम क्या होता है, अगर हम शेप में कन्वर्ट कर देंगे ये तो ये टेक्स्ट नहीं रहेगा। अब ये शेप बन गया, ठीक है, अब ये शेप बन गया तो हम इसमें जो है इसका लुक जो है चेंज कर सकते हैं। कैसे करेंगे, अब जैसे हम यहाँ क्लिक कर रहे हैं तो इसमें जो है पॉइंट बन के आ रहा है, डॉट बन के आ रहा है सब एरिया का। तो यहाँ ये बता रहा है कि इसको हम जो है चेंज कर सकते हैं इसका लुक को।
इसके लिए हमें क्या करना होगा, जब अभी हम यहाँ पे आ रहे हैं तो हमें जो है माउस का सिलेक्शन ब्लैक कलर का, यानी कि कर्सर जो है माउस का वो ब्लैक दिख रहा है। जैसे ही हम कंट्रोल प्रेस करेंगे ये व्हाइट में कन्वर्ट हो जाएगा। ये व्हाइट हो गया कंट्रोल प्रेस करने पे। अब यहाँ पे जो डॉट दिख रहा है इस पे हम क्लिक करेंगे और इसको हम ड्रैग करेंगे और ड्रैग करने के बाद जहाँ हमें लेके जाना है हम लेके जा सकते हैं। ये लुक चेंज हो गया। इस पे हम आएंगे, इसको भी हम जो है यहाँ पे चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमें जो चेंजेस करना है अपने अकॉर्डिंग हम यहाँ से शेप में कन्वर्ट करके कर सकते हैं, जैसा कि हम जो है कोरल में भी करते थे। अब नेक्स्ट आते हैं हम लोग टाइप में। टाइप में आने के बाद जो है रेस्टराइज टाइप, तो यानी कि अगर हमें जो है इसे लॉक करना है, इसमें कोई भी एडिटिंग नहीं करना है, तो हम क्या करेंगे, रेस्टराइज टाइप कर देंगे। जैसे रेस्टराइज से हम लोग जो है लेयर लॉक करते थे, उसी तरह से हम लोग जो है टेक्स्ट को भी लॉक कर सकते हैं ताकि इसमें कोई भी एडिटिंग ना हो सके। उसके बाद है यहाँ पे कन्वर्ट टू पैराग्राफ टेक्स्ट। अगर हमें पैराग्राफ में इसे कन्वर्ट करना है तो हम पैराग्राफ टेक्स्ट में इसे कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा रैप टेक्स्ट। तो रैप टेक्स्ट जब हम करेंगे तो इसमें हम जो है इसका लुक जो है थोड़ा चेंज कर सकते हैं। अभी यहाँ पे स्टाइल जो है नन है हमारा, इसीलिए नीचे कुछ भी नहीं है। आपको जो भी सुटेबल ऑप्शन रखते हैं आप यहाँ से रख सकते हैं। उसके बाद फिर हम यहाँ पे इसको रख लिए। यहाँ पे नीचे ऑप्शन दिया हुआ है बैंड का। बैंड हमें अगर कम रखना है तो हम कम कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर डिसॉर्शन, ये सब हम लोग जो है घटा बढ़ा सकते हैं। यहाँ से ये कम हो गया, एक साइड में ज्यादा हो गया। वर्टिकल डिसॉर्शन भी रखना चाहते हैं तो वर्टिकल डिसॉर्शन भी रख सकते हैं। तो ये एक तरह का स्टाइल बन गया, न्यू स्टाइल में हम इसको चेंज कर लिया। अब ये स्टाइल बन गया है नया। वापस आते हैं हम लोग जो है रैप टेक्स्ट में। उसके बाद फिर यहाँ पे फॉन्ट प्रीव्यू साइज है, तो फॉन्ट प्रीव्यू साइज आप कैसा रखना चाहते हैं, मीडियम, स्मॉल, लार्ज या फिर ह्यूज। तो आप यहाँ से फॉन्ट का जो भी प्रीव्यू साइज है आप यहाँ से रख सकते हैं। हालांकि ये तीनों ऑप्शन जो है बहुत ज़्यादा यूजफुल है नहीं, इसलिए मैं अभी इसके बारे में ज़्यादा बात करूंगा नहीं। जब हम लोग टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को इसके ऊपर बनाएंगे या फिर हम लोग फ्लायर या फिर हम लोग पोस्टर डिजाइन करेंगे तो उस टाइम पे इसका यूज मैं आपको बेटर तरीके से समझा दूंगा। अब यहाँ पे लोड डिफॉल्ट टाइप स्टाइल, अभी ये जो टाइप स्टाइल है ये वाला है। अगर इसे हम सेव करना चाहते हैं तो हम सेव कर सकते हैं, ये एक नया टाइप स्टाइल हो जाएगा, इसे हम सेव कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम जो है यहाँ पे डिफॉल्ट कर देंगे तो डिफॉल्ट टेक्स्ट स्टाइल आ जाएगा, ठीक है। तो टेक्स्ट में इतना ही। अब टेक्स्ट से रिलेटेड जो भी अपडेट्स रहेगा वो मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा। फिलहाल टेक्स्ट में जितना भी ऑप्शंस था वो मैं आपको बता चुका हूं। अब आगे बढ़ते हैं सेलेक्ट की तरफ।
सिलेक्शन के लिए पहले मैं लेयर को सेलेक्ट कर लेता हूँ, इमेज लेयर, ये इमेज लेयर सेलेक्ट हो गया। अब वापस आते हैं सिलेक्शन में। सिलेक्शन में यहाँ पे ऑल है सबसे पहला ऑप्शन। तो जब ऑल करते हैं तो ऑल करने के मतलब है कि सारा का सारा इमेज, इमेज का जो भी फुल साइज है वो सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दूसरा ऑप्शन है डीसेलेक्ट, ठीक है, डीसेलेक्ट का ऑप्शन है, जब आप कोई सिलेक्शन को हटाना चाहते हैं तो डीसेलेक्ट कर सकते हैं। ये सिलेक्शन है, अब हम इसे जो है डीसेलेक्ट करेंगे तो ये हट जाएगा। अब वापस हम जो है इसे सेलेक्ट करना चाहते हैं तो रीसेलेक्ट कर सकते हैं, हमें कंट्रोल जेड से जाने का जरूरत नहीं है। उसके बाद फिर हम आते हैं सेलेक्ट में। अब यहाँ पे इनवर्स है, तो इनवर्स का क्या होता है कि जितना दूर हमने सिलेक्शन पहले कर रखा है इतना दूर छोड़ के बाकी पूरा एरिया सेलेक्ट करने के लिए हमें जो है इनवर्स करना होता है, यानी कि अपोजिट, जितना पहले आपने कर रखा है उसको छोड़ के बाकी सारा हो जाएगा। उसके बाद फिर सेलेक्ट में आते हैं, ऑल लेयर, जितना भी लेयर है सबको सेलेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऑल लेयर कर दिए, सारा लेयर सेलेक्ट हो गया। यहाँ पे देखिए सारा लेयर एक बार में सेलेक्ट हो गया। उसके बाद फिर हम लोग आते हैं सेलेक्ट में, फाइंड लेयर। अगर हमारे पास बहुत सारा लेयर है, हमने बहुत सारा लेयर बना रखा है इमेज के ऊपर और उसके बाद हमें ढूंढना है तो हम यहाँ पे फाइंड लेयर का इस्तेमाल कर सकते हैं। आइसोलेट लेयर यानी कि हम जो है सारा लेयर रहेगा लेकिन उसको हम जो है हटा देंगे स्क्रीन से, सिर्फ एक ही लेयर हमें दिखेगा। अभी जैसे एक लेयर हमने सेलेक्ट कर रखा है, हम आइसोलेट कर देते हैं तो यहाँ पे लेयर पैनल में देखिए सिर्फ एक ही लेयर दिखा रहा है, जबकि इमेज में सारा लेयर है। तो ये आइसोलेट हो गया कि आप जो है गलती से दूसरे लेयर पे काम ना करें। उसके बाद फिर जब ये वर्क कंप्लीट हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सेलेक्ट में आएँगे, आइसोलेट लेयर को हटा देंगे, वापस सारा लेयर जो है विजिबल हो जाएगा। उसके बाद फिर वापस आते हैं हम लोग कलर रेंज, ठीक है। तो कलर रेंज में हम लोग आते हैं। अब यहाँ पे कलर रेंज दिखा रहा है, ठीक है। अब यहाँ इसको पहले कैंसिल करते हैं, सेलेक्ट करते हैं एरिया। अब ये एरिया हम सेलेक्ट कर लिए, ठीक है। उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, हम आएँगे सेलेक्ट में, आएँगे कलर रेंज में। ये कलर रेंज देखिए सिलेक्शन के अंदर का दिखा रहा है। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, यहाँ से हम जो है सैंपल कलर उठाना चाहते हैं, हमें सिर्फ जो है यहाँ पे ब्लैक उठाना है तो हम ब्लैक उठा लिए। ये देखिए ब्लैक उठ गया। उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, रेंज जितना हार्ड हमें चाहिए उतना हार्ड हम ले सकते हैं। ये एक्चुअल में टेक्स्ट वगैरह या फिर इमेज रिमूविंग या फिर जब हम लोग हेयर स्टाइल वगैरह सेट करते हैं या हेयर स्टाइल वगैरह जब हम लोग जो है कॉपी करते हैं या सेलेक्ट करते हैं उस टाइम पे ये परफेक्ट वर्क करता है। अब यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लिया, अब ये यहाँ पे ये देखिए ये आ गया। अब इसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से फीदर को भी सेलेक्ट कर लेता है। उसके बाद फिर हम लोग आते हैं सेलेक्ट में। अब यहाँ पे कलर रेंज है, फोकस एरिया। फोकस एरिया में क्या होता है कि आपको जो है एरिया फोकस जो है वो चेंज हो जाता है। जितना दूर से या फिर जितना नजदीक से हम फोकस रेंज सेलेक्ट करेंगे उतना दूर का वो एरिया सेलेक्ट करेगा। फिलहाल इसका जो मेन यूज है वो हम लोग आगे सीखेंगे।
उसके बाद फिर हम लोग आते हैं सेलेक्ट में। यहाँ पे दिया हुआ है रिफाइन एज, यानी कि एज को रिफाइन करने के लिए, या, या ये वाला जो सिलेक्शन है हमारा, इसका एज अगर हमें रिफाइन करना है तो उसके लिए, क्योंकि फीदर वगैरह क्या होता है कि जैसे ये बाल है तो बाल में जो है किनारे किनारे जो है हल्का हल्का एक रेशा निकला हुआ रहता है, तो वो सब फीदर जो है सेलेक्ट होता नहीं है एक बार में, तो उसे हमें रिफाइन करना पड़ता है, तो उसके लिए यही सेम ऑप्शन जो है आपका यूज होता है कलर मॉडिफाई में भी, ठीक है। रिफाइन एज को आप जो है यहाँ से भी कर सकते हैं। यहाँ पे बॉर्डर है, स्मूथ है, एक्सपेंड है, कॉन्ट्रास्ट है, फीदर है, ठीक है। ये अलग अलग ऑप्शन आपको मिलता है। तो अगर हमें जो है यहाँ पे अगर स्मूथ करना है तो हम स्मूथ कर सकते हैं। कितना स्मूथ करना है, हम यहाँ पे जो है टेन डाल दिए, तो ये हम टेन डाल दिए। अब यहाँ का जो सिलेक्शन है आप गौर से देखेंगे तो सिलेक्शन हल्का सा राउंड होते जा रहा है, ठीक है। ये देखिए हल्का सिलेक्शन राउंड हो गया, तो ये स्मूथनेस आ जाता है। उसके बाद फिर हम लोग जो है इसमें क्या करेंगे, मॉडिफाई में अब यहाँ पे आ गया फीदर, ठीक है। फीदर हम सेलेक्ट किए, फीदर हम जो है यहाँ पे डाल दिए हैं टेन, तो यहाँ पे टेन फीदर हम डाल दिए तो ये और स्मूथ हो गया, ठीक है। लेकिन अभी आपको इसका फीदर इफेक्ट दिख नहीं रहा है। हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा मूव करते हैं तो आपको फीदर इफेक्ट दिखने लगेगा। अभी दिख रहा है आपको फीदर इफेक्ट। वापस हम सेलेक्ट में आएंगे, मॉडिफाई में आएंगे, कॉन्ट्रैक्ट में आएंगे। कॉन्ट्रैक्ट हम जो है यहाँ पे टेन कर देते हैं, तो ये देखिए कॉन्ट्रैक्ट हम जो है टेन किए तो ये जो है अंदर से सेलेक्ट हो गया। इसका यूज जो होता है ज्यादातर इमेज रिमूविंग, टेक्स्ट रिमूविंग, ये सब के लिए होता है, वैनिशिंग पॉइंट वगैरह क्रिएट करने के लिए होता है। तो उस टाइम पे आप लोग जो है इसका यूज सीखेंगे। फीदर देख लिए, कॉन्ट्रैक्ट देख लिए, एक्सपेंड, कॉन्ट्रैक्ट से जैसे इनसाइड होता है, एक्सपेंड से आउटसाइड होता है। एक्सपेंड करेंगे हम, यहाँ से ट्वेंटी एक्सपेंड करेंगे तो ये अब देखिए बाहर से सेलेक्ट हो गया। उसके बाद फिर हम लोग जो है सेलेक्ट में आएंगे, मॉडिफाई में आएंगे, स्मूथ, स्मूथ बता चुका हूँ, बॉर्डर, बॉर्डर अगर हमें लेना है तो। अब उसके बाद ग्रो, ग्रो में आएंगे तो देखिए इससे रिलेटेड जो है सारा का सारा वो सेलेक्ट कर रहा है, जितना भी लेयर है वो सारा का सारा को वो सेलेक्ट कर रहा है। अब उसके बाद फिर वापस हम लोग आते हैं सेलेक्ट में, ठीक है, सिमिलर। अब हम जो है सिमिलर का यूज करते हैं। सिमिलर यानी कि अगर एक कलर सेलेक्ट किया हुआ है तो उससे रिलेटेड अगर हम जो है दूसरा कलर सेलेक्ट करना चाहते हैं तो हम कैसे करेंगे, सिमिलर का यूज करेंगे। अभी जैसे कि हम जो है इतना दूर हम जो है सेलेक्ट कर लेते हैं, ये सेलेक्ट कर लिए। अब उसके बाद हम जो है यहाँ पे आए, सिमिलर पे क्लिक किए, तो ये इससे मैच करता हुआ जो भी इसको कलर मिलेगा वो सारे को वो सेलेक्ट कर लेगा। उसके बाद फिर हम लोग आते हैं सेलेक्ट में, ट्रांसफॉर्म सिलेक्शन, यानी कि अब हमें जो है सिलेक्शन को ट्रांसफॉर्म करना है। जैसे ये सेलेक्ट कर लिया, अब इसका हमको जो है साइजिंग वगैरह चेंज करना है, तो हम क्या करेंगे, ट्रांसफॉर्म सिलेक्शन करेंगे, जो हम लोग कंट्रोल टी से भी करते थे, और अब इसको हम लोग जो है छोटा बड़ा कर सकते हैं, ठीक है।
इससे इमेज में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उसके बाद फिर हम लोग जो है यहाँ से डबल क्लिक से ट्रांसफॉर्मेशन को हटा सकते हैं। उसके बाद फिर हम लोग आएंगे सेलेक्ट में edit in quick mask mode, ठीक है। क्विक मास्क मोड क्या होता है, जब मैं बैकग्राउंड से, अ, इमेज को रिमूव करके दिखाऊंगा तो उस टाइम पे जो है इसका यूज बेटर तरीके से समझा पाऊंगा। फिलहाल इसका ऑप्शन आप समझ लीजिए कि आपको अगर करना है तो आप जो है यहाँ से एडिट मोड जो है क्विक मास्क में भी कर सकते हैं। ये एक तरह का मास्किंग जो है आपका ओपन हो जाएगा। उसके बाद फिर आते हैं सेलेक्ट में लोड सिलेक्शन, सेव सिलेक्शन। आपने कोई सिलेक्शन, अ, पहले से ले रखा है तो उसे लोड करने के लिए या फिर इस सिलेक्शन को सेव करने के लिए। उसके बाद फिर इस सिलेक्शन में थ्री डी इफेक्ट डालना है तो थ्री डी इफेक्ट डालने के लिए सेम आपका वर्क स्पेस जो है थ्री डी में ओपन हो जाएगा आप अगर ओपन करते हैं तो। और उसके बाद फिर आप जैसा भी इसमें इफेक्ट देना चाहते हैं वैसा आप यहाँ पे थ्री डी में दे सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, उसमें हम लोग सीखेंगे vanishing point, image removing, text editing के बारे में। Thank you very much.